Hi guys, welcome back to my channel. अगर आपने iOS 17.3.1 का अपडेट अपने फ़ोन में install कर लिया है या फिर अभी आपने करना है, तो आपके लिए ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल रहने वाली है। मैं आपको बताऊंगा कि आपको अपने किसी भी iPhone में ये अपडेट install करना चाहिए या फिर नहीं करना चाहिए। सो फुल रिव्यू एक तरह से दूंगा इस अपडेट में हमको बग्स देखने को मिले हैं या फिर नहीं देखने को मिले। सो हमको जो पहले बग्स देखने को मिलते थे वो इस अपडेट में फिक्स किए गए हैं या फिर नहीं किए गए हैं। फुल रिव्यू दूंगा, आप वीडियो जरूर आज तक देख लेना। सो मेरे पास है iPhone 11। सो इसको मैंने अपडेट कर लिया है iOS 17.3.1 के अपडेट में। सो मेरा फ़ोन अभी रिस्क में है या फिर नहीं है आपको बता देने वाला हूँ। सो वीडियो जरूर लास्ट तक लेना, आप चेकआउट कर सकते हो। सो सबसे पहले आपको इसका मैं साइज़ दिखा दूँ कि मेरे केस में इसका साइज़ है वो कितना देखने को मिला था iPhone 11 के ऊपर। सो इसको मैंने अपडेट किया था iOS 17.3 के अपडेट से, इसलिए मुझे इसका साइज़ है वो दोस्तों आप चेकआउट कर सकते हो 249 MB जो है इसका साइज़ देखने को मिला था मेरे केस में iPhone 11 के ऊपर। अलग अलग डिवाइसेस में अलग अलग आपको ये देखने को मिल जाएगा साइज़, एंड आप किस वजह से इसको अपडेट कर रहे हो वो भी जो है काफ़ी सारा मायने रखता है। सो, सबसे पहले आप चेकआउट कर सकते हो इस अपडेट में हमको क्या क्या फिक्सेस जो है कर दिए गए हैं, आप चेकआउट कर सकते हो। This update provides bugs fix to your iPhone include. जितने भी हमारे आईफोन्स में बग्स वगैरह इंक्लूड थे पिछले अपडेट्स में या फिर किसी और अपडेट में जो है बग्स वगैरह थे, उस चीज़ को ये काफ़ी सारा फिक्स किया गया है। एंड then साथ में जो हमारे हमको टेक्स्ट की ऑप्शन देखने को मिल, टेक्स्ट हम किसी को भी मैसेज वगैरह करते थे तो वहाँ पर हमको ओवरलैप की ऑप्शन जो है प्रॉब्लम देखने को मिलती थी, वो चीज़ भी इस अपडेट में जो है काफ़ी सारा फिक्सेस कर दी गई है। एंड then और आपको बताऊं कि इस अपडेट में हमको पिछले अपडेट में iOS 17.3 के अपडेट में हमारी बैटरी जो है वो पानी की तरह गिरती जा रही थी। सो वो मे भी शायद जो है थोड़ा बहुत जो है फिक्सेस कर दिया गया है, लेकिन हम इस अपडेट में हम कुछ इस अपडेट से ज़्यादा उम्मीद मत रखें कि हमें सारी problems है इस अपडेट में जो है फिक्सेस कर दी गई हैं। लेकिन जो प्रॉब्लम सभी हैं वो दोस्तों हमको iOS 17.4 के अपडेट्स में फिक्स जो है काफ़ी सारा देखने को मिलेंगे एंड साथ में उसमें हमको काफ़ी सारे फीचर्स भी देखने को मिल जाएंगे। एंड then पिछले अपडेट्स में एक हमको और प्रॉब्लम आई थी कि जैसे कि हम कोई भी एप्लीकेशन हो, हमारे Instagram हो या फिर स्नैपचैट हो या फिर व्हाट्सएप हो, जब भी हमारा फ़ोन म्यूट के ऊपर सेट होता था तो तब हमारी जो है स्टेटस वगैरह की या फिर स्टोरी की रील्स वगैरह की साउंड नहीं आती थी। जब तक हम अनम्यूट हमारा फ़ोन नहीं करते थे तब तक हमारी कोई भी साउंड नहीं आती थी। सो मे बी शायद जो है वो भी इस अपडेट में ये प्रॉब्लम जो है फिक्स कर दी गई है। लेकिन अगर आप इसको अपडेट को अनइंस्टॉल करना चाहते हो सो आप प्लीज़ वेट कर लीजिए, इस अपडेट में हमको कुछ खास देखने को नहीं मिला। आप वेट कीजिए, आप iOS 17.4 का अपडेट जो है install कर लेना, उसमें हमको फीचर्स भी काफ़ी सारे देखने को मिल जाएंगे एंड then उसमें हमारी जो है problems बग्स वगैरह सभी कुछ फिक्सेस कर दी गई हैं। सो आपको ये वीडियो किस तरह से लगी मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। सो गाइस मिलता है नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching, thanks so much.